देखिए, आज स्वास्थ्य बहुत बड़ी समस्या बना हुआ है। दवाएँ भी बड़ी हैं, डॉक्टर्स भी बड़े हैं, हॉस्पिटल्स भी बड़े हैं, लेकिन उसके साथ साथ रोग भी बड़े हैं। ये क्यों बड़े हैं रोग? हमारा मानना ये है कि जो हमारी स्वास्थ्य रहने की जो पद्धति है, उस पर ध्यान नहीं है, केवल रोग को ठीक करने की स्थिति है। आयुर्वेद और प्राकृतिक चिकित्सा, ये दो पद्धतियाँ हैं जो ये कहती हैं कि रोग होना ही नहीं चाहिए और रोग ना हो उसके लिए आवश्यक है कि हमारी जो जीवन शैली है वो बदले। आज की जो जीवन शैली है वो रोग पैदा करने वाली है। इसका परिणाम दिन प्रतिदिन रोज़ एक नया रोग सामने आ जाता है, एक नए नाम से आ जाता है। और प्राकृतिक चिकित्सा ये मानती है कि कोई भी नाम हो रोग का, सारा जो रोग का कारण है वो तो हमारे शरीर के अंदर है और वो है शरीर के अंदर से जो निष्कासन की क्रिया है उसका ठीक से ना होना। शरीर श्वास प्रश्वास के द्वारा, लंग्स के द्वारा गंदगी निकालता है, शरीर पसीने के द्वारा गंदगी निकालता है, शरीर पेशाब के रूप में गुर्दों से गंदगी निकालता है और फिर मल के द्वारा आंतों से गंदगी निकालता है। ये चार रास्ते हैं गंदगी निकालने के और एक रास्ता है खाने का। अगर ये व्यवस्थित बने रहें, इनमें संतुलन बना रहे तो हर व्यक्ति निरोगी जीवन जी सकता है। लेकिन आज इतने रोग हैं, उसमें सब रोगों में कॉन्स्टिपेशन मुख्य रोग है, जिसको हम ये मानते हैं, उसको हम रोग मानते ही नहीं हैं। सबसे सबसे अहम रोग है कॉन्स्टिपेशन और पहले शुरुआत वहीं से होती है जिसको हम लोग नेगलेक्ट करते चले जाते हैं, उसके प्रति लापरवाही बरतते हैं, उसका परिणाम होता है फिर दूसरे तीसरे रोग। तो लक्षणों को मिटाने का काम करते हैं हम दवाओं के द्वारा, जो कारण है उसको दूर नहीं करते। लक्षण कोई हुआ, उसकी दवा खाई और उसके लक्षण मिटाए और हमने समझ लिया कि रोग ठीक हो गया, तो राहत तो मिल जाती है तात्कालिक, लेकिन जो रोग का मूल कारण है उसको समाप्त नहीं करते, इसलिए फिर फिर नए रूप में रोग निकल करके आता है। एक रोग दबता है, कुछ दिनों के बाद दूसरा रोग नए रूप में आ जाता है, फिर उसको दबाते हैं तो फिर तीसरा आता है। तो इस तरीके से ये जो प्राकृतिक चिकित्सा है ये वास्तव में जीवन शैली है कि हम किस प्रकार का जीवन जिएं जिसमें रोग होने की संभावना कम से कम हो जाए। आज तो देखिए प्रदूषण कितना तेज़ी से फैल रहा है, ना वायु शुद्ध है, ना पानी शुद्ध है, ना पृथ्वी बची है। और सबसे मुख्य चीज़ जो खाद्य पदार्थ जो हम खाते हैं, जिससे ही हमारे शरीर का निर्माण हुआ है, जिससे ही सारे शरीर के अंदर सारी चीज़ें बनती हैं, वो सारा सारा कितना प्रदूषित हुआ है कीटनाशक औषधियों के द्वारा, रासायनिक खादों के द्वारा, और उसका परिणाम फिर सीधा सीधा हमारे स्वास्थ्य पे पड़ता है। तो वास्तव में प्राकृतिक चिकित्सा जो है ये जीवन पद्धति है, जीवन शैली है।
यदि प्राकृतिक चिकित्सा के अनुसार यदि बात करें तो एक किस तरह से दिनचर्या एक होनी चाहिए
<clears throat> देखिए, सामान्य रूप से ये है कि स्वस्थ रहने के लिए पाँच छह चीज़ों की आवश्यकता है। पहला है कि जीवन में संतुलित आहार होना चाहिए।
संतुलित आहार बहुत आवश्यक है। आहार जो है वो औषधि है, इसलिए आहार को औषधि के रूप में मान करके उसका प्रयोग करें। दूसरा है जीवन में श्रम। आज जीवन श्रम रहित हो गया है, तो जीवन में पूरे शरीर को ठीक रखने के लिए श्रम की आवश्यकता है और उसके लिए सबसे आसान तरीका योगासन है, प्राणायाम है। तीसरा है विश्राम। विश्राम भी चार प्रकार का चाहिए हमको। शारीरिक विश्राम चाहिए, मानसिक विश्राम चाहिए, शारीरिक क्रियाओं का विश्राम चाहिए और सेंसेस का विश्राम चाहिए। तो ये चारों प्रकार के विश्राम होंगे तो रोग ठीक होगा। फिर अंतर्बाह्य सफाई चाहिए, बाहर की सफाई भी और अंदर की सफाई भी। तो अगर हम इस अपनी दिनचर्या में सुबह से लेकर शाम तक इस पर ध्यान दें और उस तरीके से अपनी दिनचर्या व्यवस्थित करें तो निश्चित रूप से हर व्यक्ति स्वस्थ रह सकता है। आज भोजन सबसे ज़्यादा हमारे लिए कष्टदायक है। हम लोग स्टिमुलेंट्स, इरिटेंट्स, ये सब चीज़ों को भरपूर प्रयोग करते हैं, हैं जितनी चीज़ें हैं, ख़ास तौर से हम चीनी, रिफाइंड और लाल मिर्च, इनका प्रयोग करने के लिए मना करते हैं प्राकृतिक चिकित्सा में आहार से। और जो कच्ची चीज़ें हैं, जिसमें रफेज है, सलाद है, उसको भोजन में शामिल करने की बात करते हैं। तो यदि हमारे आहार में इतना ही परिवर्तन हो जाए कि जो स्टिमुलेंट्स हैं, इरिटेंट्स हैं, उनको हम निकालें, जो अम्लीय पदार्थ हैं उनका कम से कम प्रयोग करें और क्षारीय भोजन लें, तो हमारे शरीर का जो पीएच है, जो ब्लड का पीएच है, वो संतुलित होगा और कई प्रकार सब अपने आप रोग ठीक हो जाएंगे। तो श्रम, विश्राम, आहार, सफाई, इनको बहुत महत्व मान करके इन पर ऊपर ध्यान देना चाहिए। इसको अपनी दिनचर्या में समावेश करें।
प्राकृतिक चिकित्सा जो है लोग घर पर भी कर सकते हैं या कहीं विशेष रूप से जाना पड़ता है कि घर में काम काम के साथ भी लोग इस चीज़ का लाभ लें।
देखिए, गांधी जी ने तो प्राकृतिक चिकित्सा को ही इस देश के लिए सबसे अच्छी पद्धति माना था, क्योंकि ये स्वावलंबी चिकित्सा है। आहार औषधि है और उपवास महाऔषधि कहा गया उपवास को, व्रत को, लंघनम परम औषधि। तो ये इतनी सरल चिकित्सा है, इसको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं, किसी के दूसरे के हाथ में अपनी स्वास्थ्य को सौंपने की ज़रूरत ही नहीं, सिर्फ अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित करने की आवश्यकता है। ये पेट को ठंडा रखिए, पैर को गर्म रखिए, पेट को नरम, पेट को, पैर को गर्म और सिर को ठंडा, ये तीन चीज़ों को ठीक कर लीजिए, हर व्यक्ति स्वयं को ठीक कर लेगा, स्वयं ठीक कर लेगा। पशु है, बीमार पड़ता है, खाना छोड़ देता है। मनुष्य है, बीमार पड़ता है तो खाता रहता है। इतना ही परिवर्तन कर दे तो वो हर व्यक्ति स्वयं ठीक हो जाएगा, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है।
यदि प्राकृतिक चिकित्सा से बात करें, जो छोटी बीमारियां हैं अधिकांशतः हर किसी में ही पाई जाती है, जैसे बीपी शुगर है, तो इस तरह से लोग कैसे इसको कंट्रोल करें प्राकृतिक चिकित्सा के माध्यम से अपने घर पर ही, क्या आप सजेस्ट?
देखिए, जैसे मैंने अभी कहा कि आहार औषधि है, तो आहार को हमको संतुलित करना पड़ेगा, व्यवस्थित करना पड़ेगा।
स्टिमुलेंट्स हैं, जो रोग के कारण हैं, उन कारणों को समझना पड़ेगा कि बीपी क्यों हुआ। बीपी इसलिए हुआ कि हमारे शरीर की जो रक्तवाहिनी नलिकाएँ हैं वो कठोर बन गई और वो कठोर बनी आज का जो हम खाते हैं, जो मुख्य रूप से चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स, ये इन सब चीज़ों से वो हार्ट को बिगाड़ती हैं। फिर तली हुई चीज़ें, रिफाइंड, कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, उसकी वजह से सारे रोग होते हैं। तो ऐसी चीज़ें जो शरीर में जाकर के दोष पैदा करती है उनका सेवन ना करें। जो अधिक से अधिक कच्ची चीज़ों का सेवन करें, अधिक से अधिक सब्जियों का रस पिएं, तो हर व्यक्ति स्वयं हो सकता हो, ब्लड प्रेशर हो, डायबिटीज़ हो, यहाँ तक कि कैंसर भी उससे ठीक होने की संभावना रहती है। ऐसे मरीज जो कैंसर से ग्रसित थे, जिनको डॉक्टरों ने कहा कि ये कैंसर से इनको ऑपरेशन ज़रूरी है, इनका बाईपास होना ज़रूरी है हार्ट डिसीज़ के, उन सबों ने डाइट बदली, व्यवस्थित किया, योगासन का अभ्यास किया, प्राणायाम का अभ्यास किया और वो आज निरोगी जीवन जीने का आनंद ले रहे हैं।
मानसिक रूप से भी एक बहुत अच्छे स्वस्थ रह सकते हैं प्राकृतिक चिकित्सा से। लोग तनाव में रहते हैं, परेशान रहते हैं, तो इससे मानसिक स्थिति भी बहुत अच्छी है।
आज तो चार प्रकार के मानसिक रोग फैले ही हुए हैं। सबसे पहला है डिप्रेशन, अवसाद, जिसमें आप देखते हैं रोज़ कितनी सुसाइड करने की स्थिति तक पहुंच जाते हैं और नौजवान लोग किस तरीके से उसमें ग्रसित होकर के होते हैं। दूसरा है तनाव, तीसरा है अनिद्रा, किस तरीके से नींद का अभाव हो गया है आज, और चौथा है लोनलीनेस, अकेलापन। तो ये चारों जो है मानसिक हैं। प्राकृतिक चिकित्सा इन सब के लिए श्रेष्ठ उपचार पद्धति है। इससे दूसरी पद्धति कोई है ही नहीं। इसमें अपने आप को व्यवस्थित कर लें तो निश्चित रूप से हम स्वास्थ्य का आनंद ले सकते हैं।
खान पान का भी इसमें विशेष ध्यान रखा जाता है। जैसे पेट की कई बीमारी रहती हैं कि लोग परेशान रहते हैं, जैसे कब्ज, गैस, इन जैसी बीमारियों को अधिकांशतर हर लोगों में भी पाई जा रही हैं। लोग परेशान होते हैं, काफ़ी इलाज कराते हैं, फिर भी सही नहीं रहता, तो इससे कैसे बहुत जल्दी सही है?
मैंने कहा ना कि हमारे भोजन में रफेज की मात्रा बढ़नी चाहिए, क्षारीय भोजन की मात्रा बढ़नी चाहिए, अम्लीय भोजन की मात्रा कम होनी चाहिए। जो चीज़ें हैं, चीनी है, रिफाइंड है, मैदा है, जो तली हुई चीज़ें हैं और जो आजकल जो जंक फूड चल रहा है, ये सबसे ज़्यादा कारण है रोग का, जिसमें अधिक से अधिक नमक की मात्रा हो जाती है और ऐसे ऐसे केमिकल्स डाले जाते हैं और कितने दिन का खा रखा हुआ होता है कुछ जानकारी नहीं। तो इन सब चीज़ों से अगर हम मुक्त हो जाएं तो निश्चित रूप से घर का बना हुआ सब कुछ खा सकते हैं, तो निश्चित रूप से हर व्यक्ति स्वस्थ रह सकता है, इनसे बचा जा सकता है।
आज हम सभी को किस तरह से इससे जुड़ना चाहिए, आप क्या संदेश देना चाहिए?
देखिए, मेरा मानना है कि हम अपने जीवन को, जैसे मैंने पहले कहा कि श्रम का, योगासन का अभ्यास करें, प्राणायाम का अभ्यास करें, नाश्ते में अन्य ना लें, अन्य सहित फलों का लें, सब्जियों का जूस लें, वेजिटेबल सूप लें, फल इस तरह का नाश्ता करें। दोपहर को पर्याप्त मात्रा में सलाद खाएं, शुद्ध दाल चावल रोटी सब्जी और चीज़ खाएं, लेकिन सलाद की मात्रा अधिक हो। शाम के भोजन में सब्जी हो, दाल हो, सब्जियों की मात्रा अधिक हो, यानी फाइबर चाहिए हमको कब्ज़ को दूर करने के लिए, और कब्ज़ दूर होता है तो सारी रोग ठीक होते हैं। और स्टिमुलेंट्स हैं, इरिटेंट्स हैं, इन सबको अवॉइड करना चाहिए।
तो अभी शिविर के दौरान जो कुछ लोगों के जैसे मिट्टी रखी जा रही थी, इसके बारे में थोड़ी जानना चाहेंगे, इसके क्या फ़ायदा है और लोग यदि घर में भी ऐसा अपना उपचार करना चाहें तो कैसे?
देखिए, कब्ज़ के कारण हमारे पेट में दो चीज़ें पैदा होती हैं। कब्ज़ होता है जब मल रुक जाता है और वो सड़ता है, तो सड़ने पर गैस पैदा होती है और गर्मी पैदा होती है। तो जो मिट्टी है ये सबसे अच्छा है जो गर्मी को खींचती है, आंतों की शक्ति को बढ़ाती है, मल का जो रुका हुआ है उसको निकालने का काम करती है। तो मिट्टी पट्टी पेट की जो आंतें हैं उनको सशक्त बनाती है। अगर कहीं मिट्टी उपलब्ध नहीं है तो उसको ठंडे पानी की पट्टी लपेट करके भी उसका लाभ लिया जा सकता है। तो इस तरीके से कब्ज़ को दूर करें मिट्टी पट्टी से। यहाँ पर मिट्टी पट्टी का उपचार होता है, पानी का इलाज होता है। फिर गंदगी निकालने का तरीका पसीना है तो हम यहाँ स्टीम बाथ दे करके पसीना निकालते हैं, सिर के ऊपर ठंडे पानी का कपड़ा रख करके। ऐसे ही फुट बाथ देते हैं, गर्म पाद पाद स्नान देते हैं ताकि पसीना निकले शरीर से। उस उस तरह से इन सब चीज़ों का उपयोग करके और फिर एनीमा देते हैं नींबू पानी का, है, ताकि जो आते हैं, जो छोटा हिस्सा है आंतों का, नीचे का हिस्सा, वो साफ़ हो जाए। तो धीरे धीरे ऊपर के आंतों की शक्ति बढ़े और सफाई हो। वास्तव में प्राकृतिक चिकित्सा जो है ये शुद्धि चिकित्सा है। शरीर की शुद्धि, रक्त की शुद्धि, आंतों की शुद्धि, सबकी शुद्धि होती है तो रोग ठीक होता है।